अडानी ग्रूप पर हिडन बर्ग की रिपोर्ट जिरुड़ाय पुरा प्रक्रण है जहां PCC में गौरव वलब प्रेसवारता कर रहे हैं सरकार इसकी छान बिन क्यों नहीं कराती है सरकार JPC क्यों नहीं कराती है अरे संसत के दौनों सदनों में आपका बहुमत है आपके संसत जादा होंगे आप डरते क्यों इतना मोदी जी और आपके डर्खों मिटाने के लिए हमने बारत जोड़ो यात्रा करी डरो मत सत्यता के साथ खड़े रो आप JPC से क्यों भाग रहे हो जब हिंडनबग रिपोर्ट कह रही है कि Tax Haven Country से अडानी ग्रुप को पैसा मिला उस पैसे का असली मालिक कौन है विदेशी सेल कंपनियों से बारत आने वाले काले दन का असली मालिक कौन है अरे बात तो आपने करीदी 15 लाग रुपिये हर व्यक्ति के खाते में आ जाएंगे पर सच्चा यह है कि 2021 में 3500 करोड रुपिया और 14 साल का अधिक्तम पैसा स्विस बैंकों में भारतीयों का जमा है हमको का गया स्विस बैंकों से पैसा आयेगा हर व्यक्ति के खाते में 15 लाग जाएगा और सच्चा ही यह है कि स्विस बैंकों में जमा अपने 14 वर्ष के अधिकतम मुल्य पर है तो जेपीसी से मोदी जी डरो मत क्यों क्यों डर रहे और किसे बचाना चाते हो दूसरा जब ये सब धोकादड़ी हो रही थी और मैं आपको आकड़े दूँगा तो भारत की जो सिकुरिटीज और एक्सचेंज बोर्ड ऑफ इंडिय जिसको हम सेबी कहते हैं वो सेबी सो क्यों रही थी किसके दबाव में सो रही थी मैं आपको कुछ डाटा देता हूँ 24 जनवरी 2023 से लेके 15 फरवरी 2023 के बीच मतलब 25 दिन के अंदर अडानी गुरुप का साड़े 10 लाक करोड 10.5 लाक करोड is equal to 10.5 ट्रिलियन अडानी गुरुप की मार्केट कैप में कमी आई सेवी ने कोई जाच ने की किसका पैसा डूबा उन छोटे छोटे निवेशकों का पैसा डूबा जिनोंने बड़े वे भाव में अडानी कंपनी के गुरुप के शेर खरीद लिए उसके भाव आदे होगे सेवी खामोश बैटी वी है